आज हम बनाने जा रहे हैं बकरे का मटन सालन ये देखिए हमारा ये बकरे का मटन है और ये उसका मसाला है ये देखिए हमारा खशखश है ये धनिया है ये लाल मिर्च है ये जीरा है और ये लॉंग है ये बड़ी लाची है और ये गोल मिर्च है ये हरी लाची है और ये छोटा सा जायफल है और ये थोड़ा सा दालचीनी है अब हम इसको सब हलका भूनेंगे फिर पीस लेंगे और ये हमारा हरधनिया है लस्सन है, अद्रक है, ये नारियल है इसको भी हम इसको पीसने के बाद उसी में डाल कर इसको एक साथ में पीस लेंगे फिर हम इसका मसाला भूनेंगे यह देखिए हम हल्का इसको प्राइ करेंगे बस हल्की सी खुश्बू आने तक भून लेंगे इसको हम सीलो फ्लेम पर यह देखिए हमारा कूकर गरम हो गया है हम इसमें अब ऑईल डालते हैं थोड़ा सा फिर इसमें हम जीरा डाल रहे हैं अब इसमें हम प्यास डालते हैं इसको बूनने के लिए अब इसमें दो से तीन तेज पत्ते डाल लिए हलका सौप्ट होने तक भूनेंगे अब हम इसमें अपना माटन डाल देते हैं अब इसमें हम प्यास डाल देते हैं हम नमक डाल रहे हैं अब तीन सीटी आने तक हम इसको बॉइल करेंगे हम इसमें पानी नहीं डालेंगे जरा भी अलड़ी गोस्त में पानी निकलता है मारे मटन को तीन सीटी हो गए हैं अब हम इसको उतार लेते हैं दूसरे टोप में अपना मटन बनाते हैं अब हम इसमें ओयल डालते हैं हमारा तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें प्याज डालेंगे इसको हम पीस कर रेडी कर लिये हैं इसको हम एक साथ में ही पीस लिये हैं कोत मीर लसन सब साथ में पीसे हुए हैं अब इसको हम गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे हमारी प्याज हो गई है तेकि इसका कलर ब्राउन आ गया है अब इसमें हम अपना मसाला डाल देते हैं जो हम अभी पीस कर रखे रहे हैं इसमें हम हरी धनिया भी पीसे हैं उसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है सालन में आप भी पीस कर देखना अब थोड़ी सी इसमें हम हल्दी डालेंगे इसमें और हम नमक डालेंगे अभी हम और मतर में डाले थे अब इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा डालेंगे आप अब हम मसाले को बन करके रख देते हैं दस मिनट के लिए चलाते रहेंगे इसमें बीच बीच में नहीं तो हमारा मसाला जल जाएगा हम इसमें हरी मिर्स डाल दिये तीन से चार अब इसमें यह हमारा मसाला हो चुका है अब हम इसमें मटन डालेंगे यह देखिए हमारा मटन अच्छा सा गल गया है यह देखिए अब हम इसमें मसाले में डाल देते हैं अपने मटन को अब इसको हम थोड़ा सा पानी और डाल कर पंद्रा मिनट तक पकाएंगे बस पंद्रा मिनट बनाएंगे फिर हमारी ग्रेवी तयार हो जाएगी यह देखिए हम अपने ग्रेवी में इतना पानी डाले हैं अब हम इसको दस नट पकाएंगे यह हमारी ग्रेवी बनकर तयार हो गई है अब इसमें हम कोतमीर थोड़ी से और डाल देंगे यह देखिए हम आपको निकाल कर दिखाते हैं अब हमारी ग्रेवी बनकर रेडी हो गई है अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब लाइब शेर जरूर करिएगा नेक्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे अल्ला हाफिज